CAA का पूरा नाम है Citizenship Amendment Act, जिसको हिंदी में नागरिकता संशोधन कानून भी कहते हैं। हाल ही में ये कानून जो है सरकार ने नोटिफाई किया है। बहुत पहले ये बन चुका है, लेकिन हाल में सरकार ने इसको नोटिफाई किया है। ये कानून उन लोगों के लिए है जो भारत की नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं, जो जैन, पारसी, हिंदू, सिख, क्रिश्चियन कम्युनिटी से आते हैं और किसी देश से प्रताड़ित होकर के भारत में वो आते हैं, उनके लिए ये कानून लागू होता है। इसके लिए अब वो लोग भारत में आकर के भारत के नागरिक बनने के लिए आवेदन इस कानून के तहत कर सकते हैं और भारत की नागरिकता ले सकते हैं। अब आपके मन में ये सवाल हो सकता है कि उनको भारत की नागरिकता लेने की क्या ज़रूरत होगी। देखिए, बहुत सारे देशों में जैसे पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ये भारत के जो पड़ोसी देश हैं, यहाँ पर हिंदुओं के साथ अत्याचार होना और उनको एज ए माइनॉरिटी उनके साथ बहुत सारी चीज़ें होती है, जिसकी वजह से हमारे देश में वो आ तो जाते थे लेकिन उनको यहाँ की नागरिकता नहीं मिल पाती थी, जिसकी वजह से उनको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। यहाँ पर उनके पास कोई लीगल डॉक्यूमेंट नहीं होते थे, तो वो देश की सुविधाओं का फायदा भी नहीं उठा पाते थे और हमेशा से इलीगल माइग्रेंट का ठप्पा जो है उनके ऊपर लगता रहता था। तो इस चीज को हटाने के लिए सरकार ने ये नया कानून जो है वो पास किया है और इसमें अब वो लोग भारत में रह पाएंगे और साथ ही साथ भारत की नागरिकता के लिए ऑनलाइन आवेदन करके भारत की नागरिकता भी प्राप्त कर पाएंगे। इसके लिए उनको बहुत सारी डिटेल्स देनी होगी, किस देश से वो आए हैं, क्यों आए हैं, सारा सब कुछ उनको बताना होगा, लेकिन उसके बाद वो भारत की नागरिकता प्राप्त कर पाएंगे। इसके बाद जो आने वाली चीज है वो है आपका एनआरसी। एनआरसी इसके बाद जो आएगी वो इलीगल माइग्रेंट को हटाने के लिए होगी एक तरीके से, जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं होंगे, जो ये प्रूव नहीं कर पाएंगे कि वो इंडिया के सिटीजन हैं, उनके लिए एनआरसी होगी। वो उन लोगों को प्रिवेंट करने के लिए होगी जो इलीगली इंडिया में रह रहे हैं, हमारे देश में रह रहे हैं, हमारे देश की सुविधाओं का फायदा उठा रहे हैं, लेकिन वो हमारे देश के नागरिक नहीं हैं, वो लीगल तरीके से भारत में नहीं आए हैं। ऐसे लोगों के लिए एनआरसी जो है इसके बाद अभी इन द पाइपलाइन है, वो जल्द वो आने वाली है। तो वो ऐसे लोगों को प्रिवेंट करने के लिए है। बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि सर जो है CAA और एनआरसी जो है इनमें डिफरेंस क्या है। तो इनमें बेसिक डिफरेंस यही है कि CAA जो है वो नागरिकता संशोधन कानून है। इसमें आप सिटीजन बन सकते हैं इंडिया के इंडिया के नागरिक बन सकते हैं। जो एनआरसी जो है वो इलीगल लोगों को इंडिया से हटाने की एक मुहिम होगी, एक कानूनी जरिया होगा जिससे के तहत बहुत सारे लोग जो है जो इलीगली इंडिया में रह रहे हैं उनको निकाला जा सके, इंडिया से डिपोर्ट किया जा सके। अब एक सवाल ये भी हमारे एक दर्शक ने पूछा कि क्या सर ये कानून जो है पर्टिकुलर स्टेट में लागू होगा? बहुत सारे स्टेट्स तो ऐसा बोल रहे हैं कि हम ये लागू ही नहीं करेंगे अपने स्टेट में। देखिए, इनिशियली कुछ स्टेट जो है इसके लिए मना कर सकते हैं, लेकिन at the end of the day उनको भी ये कानून लागू करना होगा, क्योंकि ये हमारी देश की संसद ने पास किया है। तो आप कुछ कानूनी अड़चने जरूर इसमें पैदा कर सकते हैं, लेकिन आपको इसे लागू करना होगा और नेशनल इंटरेस्ट में यही होगा कि आप इस कानून को अप्लाई करें, लागू करें। तो ये एक अच्छा कानून है और ये हमारे देश में काफी पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, अच्छा काम किया सरकार ने। और ऐसे ही एनआरसी वगैरह जितने भी कानून नए आ रहे हैं, इसके बाद का जो कानून प्रस्तावित है, लोग बोल रहे हैं कि वो आने वाला है, वो है आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड, जो भी काफी अच्छा कानून है। इस, इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, आपके सामने मेरे व्यू जो है इसके ऊपर क्या है वो प्रस्तुत करूंगा और आपको बताऊंगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड किस तरीके से आप और हमें सबको प्रभावित करेगा और क्यों ये जरूरी है। तो उम्मीद करता हूं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है और ऐसे ही वीडियोस देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching, have a good day.